दोस्तो हमारी यूटूब चैनल किसान डेरी फारम में आपका स्वागत करते हैं इस वीडियो में हम बात करेंगे सरसो के हाइब्रीड बीज की की आपको अपने खेत में कौन सा बीज लगाना चाहिए हम आपको टोप की तीन वेराइटी बताएंगे जो की हमने बिलकुल अप किसान भाई कोई भी बीज दुकान से लेके उठाके लेके आजाते हैं और कोई भी बीज लगा देते हैं पर इससे पहले हमें थोड़ी जानकारी होनी बहुत जरूरी होती है दुकान वाला में कोई भी जो बीज होता है वो उठाके दे देता है सस्ता हो या महंगा हो आपन अच्छी पैदावार होने वाली है दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे आपके सक्ति वर्दिक वीज की यह एस्वी जे एच एक सो एक हाइब्रीड सरसो का बीज है दोस्तों और इसकी जो पैदावार होती है नॉर्मली बारा से चोदक कुइंटल परती है कड़ होती है और यह फसल यह मालू आप सोच एक सो बीज दिन के अंदर पक के त्यार हो जाती है और इसमें जदा खर्चा वह आपका लगता नहीं है एक दो बार आपको यह दो बार आपको यूरिया डालने पढ़ती है और पहले आपको डी ये पी की वुआई करने पड़ती है खादिकि उ के बाद आप ये बीज डाल सकते हैं और बुआई कर सकते हैं काफी अच्छी पैदावार होती ही बार से चोद्य कोइंटल की इसके ओसत निकल के आती है दो तो परतिय कड तो इस में कहा है कि इसकी जो सर्चों की लंबाई है वो पूरी पांस से शे फिट तक होती है दोस्तों की एक खासियती है कि दोस्तों ये बीज आपका 6 फूट की हाईट तक जाती है और सर्चों जो होती है थोड़ी मोटी होती है और बिल्कुल ब्लैक कलर टाइप आप लगा सकते हो इसका भाव भी मार्केट में काफी अच्छा देखने को मिलता है और जो ज़्यादा तर व्य की वो नंदी का 300 हाइब्रीड भी जाता है दोस्तों यह आप लोगों ने पहले भी सुना होगा और इसके हम अब की बार इसकी जो हम अपने खेते में बुआई कर रहे हैं वो यह मानलों की आपको 10 से 12 कोंटल परती है कर देदेगा और इसके एक खासिती है कि दोस्तों इसक साड़े पांच वीट तक की होती है तो यह तीन आपकी टोप की हाइब्रीड की किस्ट में थी और सबसे पहले हम आपको इस वीडियो में बताना चाहेंगे यह की खेत में बुआई करने से पहले आप बीज उपचार जरूर कर ले और बीज उपचार में क्या होता है कि दोस करने के लिए तो यह तीन टोप की फसले थी दोस्तों इसमें क्या है कि आपकी जो पैदावार होती है यह बहुत ही अच्छी होती है और इसमें क्या है कि यह रिजल्ट हमने बिल्कुल अपने खेत में बौई करने के बाद ही आपको यह बताया है हम पिछले पांच साल से य जो हाइब्रीड किसमे हैं हम यूज कर रहे हैं तो यह किसमें आप यूज करके आप अपने खेत में बहुत अच्छी तरह से यह फसल ले सकते हैं तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही था और अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगे हो तो हमारे चैनल को प्लीज